hth hello and welcome student स्वागत एपका pharma से लिट्टी चैनल पर आज हम बात करने वाले हैं बी-pharma first semester में लगने वाली सभी किताबों की बाहर हैं जिन किताबों को बताया जा रहा है इन किताबों को पढ़कर आप अपना नौले बढ़ा सकते हैं और अच्छे इशको लाशकते हैं हम सिफ बूग का नाम बता रहे हैं पढ़ना आपके उपर डिपेंड करता है कि आपको कौन से बूग सौन में आती है अकौन से नहीं आती तो चलिए समझते हैं सभी बुक के बारे में आसान धासा में तो जो हमारे पहले बुक लगती है Human Anatomy and Physiology तो पहले बुक है Principal of Anatomy and Physiology जो उसके राइटर है Jay Tartora वहीं सेकेंड बुक लगती है Simplified Anatomy Physiology and Health Education जो इसके राइटर है Dr.P.K. अगरवाल वहीं जो तीसरी बुक है Human Anatomy and Physiology for Pharmacy इसके राइटर है Dr. A.K. Jain और रहीं पे एक और बुक लगती है Human Anatomy and Physiology जो रोशन बिल्सन राइटर है जो हमारे सेकेंड बुक लगती है Pharmaceutical Inorganic Chemistry तो यहां फास्ट बुक है Pharmaceutical Inorganic Chemistry by G.R. Chetwal वहीं Pharmaceutical Inorganic Chemistry में जो सेकेंड बुक आती है Dr. K.G. बोथारा वहीं जो तीसरी बुक लिस्ट में है Pharmaceutical Inorganic Chemistry में Dr. K.S. Jain हम बात करने वाले हैं अगली जो हमारे बुक लगती है Pharmaceutical Analysis टीसरी नमबर बारती है Pharmaceutical Analysis जो इसके राइट है Pharmaceutical Analysis जो फर्स्ट बुक है Dr. Yameyan More वहीं जो सेकेंड बुक आती है Pharmaceutical Analysis की Dr. Kospend Kumar वहीं जो तीसी लिस्ट बुक है Pharmaceutical Analysis की Dr. Sanjay जी वर्ल्ड ओर है वहीं बात करते हैं लास्ट बुक के बारे में Pharmaceuticals फर्स्ट जो बुक लगती है यह आपको सिकंड या नो भी लगती है Pharmaceuticals सिकंड नाम से तो यह जो बुक है Pharmaceuticals फर्स्ट इसके जो राइट आर है पहली बुक है आरे मेहता जो इसके राइट आर है ठीक है Pharmaceuticals फर्स्ट के सेकंड बुक लगती है Pharmaceuticals फर्स्ट में जो उनके राइट आ रहे है डॉक्टर दी ए भागवद वहीं जो तीसरी बुक है Pharmaceuticals for B Pharma ठीक है यह फार्मासेटिक की ही बुक है Pharmaceuticals for B Pharma भाई डॉक्टर एट टैमरम बावर डावर थैंक यू सो मज़ फोर वाचिंग इस वीडियो आई होब जो हम मैंने आपको बुक बताई है तो आपको सुन जा गया होगा कौन जो बुक को साब को पढ़ना है